Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ
बहुत ही सिंपल सी टूटी फ्रूटी की रेसिपी। टूटी फ्रूटी का यूज़ हम अधिकतर ब्रेड बनाने के लिए, मफ़िन बनाने के लिए या फिर केक्स में यूज़ करते हैं और ये काफ़ी अच्छी भी लगती हैं। इनको हम जनरली पपीते से बनाते हैं, कच्चे पपीते से, बट आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तरबूज के छिलकों से ये टूटी फ्रूटी। और ये छिलके हम अधिकतर फेंक दिया करते हैं, बट इस तरह से यूज़ करके आम के आम गुठलियों के दाम मिल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये रेसिपी जो कि है तरबूज के छिलके से टूटी फ्रूटी। तरबूज के छिलके से टूटी फ्रूटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पूरे तरबूज के छिलके लिए हैं जिन्हें हम अक्सर फेंक दिया करते हैं। इनको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया। उसके बाद इनको पील कर लेंगे और पील करने के बाद हमें छोटे-छोटे क्यूब्स में इन्हें कट करना है। क्यूब्स का साइज़ आप थोड़ा बड़ा ही रखें क्योंकि ड्राई होने के बाद और जो पूरा प्रोसेस इसका होता है उसके बाद ये काफ़ी श्रिंक हो जाते हैं और इनका साइज़ जो क्यूब आप काट रहे हैं उसका भी हाफ से भी कम हो जाएगा। तो आप उसके अकॉर्डिंग ही इन क्यूब्स को कट करें। क्यूब्स कट करने के बाद इनको एक बार और अच्छे से वॉश कर लें और फिर एक फ्राइंग पैन में मैंने रखा है पानी और पानी में इनको अच्छे से डिप कर देंगे। इतना पानी रखेंगे कि ये सारे क्यूब्स अच्छे से डिप हो जाएं। उसके बाद हमें इन्हें बॉईल करना है सिंपल पानी के साथ में। पानी के साथ में बॉईल करते करते जब तक कि ये ट्रांसपेरेंट से नहीं हो जाते, इनका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, यानी कि ये हाफ कुक हो जाएंगे। बस उतना हमें करना है। तो आप देख सकते हैं इनका कलर किस तरह का हो गया है और ये थोड़े ट्रांसपेरेंट से भी हो गए हैं। तो इस तरह से करने के बाद इन्हें मैंने एक स्ट्रेनर में ले लिया है और छान लिया है। इसका पानी जब तक निकल रहा है तब तक मैंने यहाँ पर पतीले में मैंने पानी लिया है डेढ़ कप और उसमें ऐड कर रही हूँ वन कप शुगर। आप यहाँ पे एक कप पानी और एक कप शुगर भी ले सकते हैं, वो भी परफेक्ट रेशियो रहता है क्योंकि फिर बाद में चाशनी बचती काफ़ी सारी है। तो इसको हम बॉईल आने देंगे। जब ये चीनी घुल जाएगी और एक इसमें बॉईल आने लगेगा, फिर ये जो क्यूब्स हमने छान कर रखे हैं उनको इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे धीमी आंच पे इसको कुक होने देंगे ताकि जितना भी मीठापन है वो सारा इन क्यूब्स के अंदर चला जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएंगी और इनका कलर है वो काफ़ी ब्राइट सा हो जाता है इस तरह से। तो अब इनको आप ऐसे भी ड्राई करके सुखा सकते हैं, बट यहाँ पर टूटी फ्रूटी जब हम देखते हैं तो वो कलरफुल होती हैं, तो उसको डिफरेंट डिफरेंट कलर में करने के लिए यहाँ पे ये नेक्स्ट प्रोसेस हम करेंगे। तो जितने भी कलर में आपको बनानी है उतने बोल्स में आप ये मिक्सचर को ले लीजिए। आप ऐसे भी सुखाएंगे तो ये बहुत अच्छी लगती हैं, बट कलर नहीं होता है तो उसकी वजह से उतनी अट्रैक्टिव नहीं लगती हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ये पांच बोल हैं, इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ पर फूड कलर ऐड करेंगे इसमें और हल्का सा लिक्विड भी रहता है तो ये सारा एब्जॉर्ब हो जाता है टूटी फ्रूटी के अंदर। तो सबसे पहले मैंने ऐड किया है ब्लू कलर।
और कलर को फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। नेक्स्ट कलर मैं ऐड कर रही हूँ ग्रीन कलर। तो आप यहाँ पे लिक्विड कलर हो या फिर ड्राई पाउडर फॉर्म में कलर हो, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो ग्रीन कलर है वो मेरे पास पाउडर फॉर्म में है, तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा लाइट लगेगा, बट जितना भी लिक्विड नीचे है जब वो एब्जॉर्ब हो जाएगा तो कलर काफ़ी ब्राइट हो जाता है। नेक्स्ट मैं ऑरेंज कलर इसमें ऐड कर रही हूँ। ज़्यादातर ऑरेंज और ग्रीन कलर की ही मिलती हैं टूटी फ्रूटी, वो काफ़ी अच्छी भी लगती हैं। इसके साथ ही मेरे पास ये येलो कलर है, ये भी मैं डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से ये सारी टूटी फ्रूटी हमारी डिफरेंट डिफरेंट कलर में रेडी हो जाएंगी और इस तरह से कलर ऐड करने के बाद ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं। यहाँ पर मेरे पास एक केसरी कलर है, बट ये रेड और ऑरेंज के बीच का ही कलर लग रहा है। तो मैं यहाँ पे ये पांच कलर की बजाय चार कलर ही रेडी करूँगी, दो कलर को मैंने मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पे अभी ये पांच कलर हैं, बट आप देखेंगे रेड वाले में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं लग रहा है। तो दोनों ही रेड और केसरी जो मेरे पास है उनको मैं मिक्स करके एक ही बोल में कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये एक कलर बन गया है। इसी तरह हर कलर को आप एक डिफरेंट प्लेट में रख कर नीचे आप चाहे तो कोई पेपर बिछा सकते हैं या कपड़ा बिछा सकते हैं ताकि वो जो जितना भी लिक्विड है एब्जॉर्ब हो जाए। तो यहाँ पे मैंने डिफरेंट प्लेट्स इस तरह से कर दी हैं और इनको अब हमें सन ड्राई करना है। तो यहाँ पे धूप में इन्हें मैंने डेढ़ दिन सुखाया है और डेढ़ दिन सुखाने के बाद ही इस तरह की हो गई हैं। आप देख सकते हैं कितना श्रिंक ये हो गई हैं। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था कि इनके साइज़ थोड़े से बड़े कीजिएगा पहले, आप डिफरेंस देख पाएंगे जो मैंने पहले साइज़ किए थे और इनका साइज़ कितना छोटा हो गया है। और ये अच्छे से ड्राई इसलिए करनी है ताकि आप इनको लंबे टाइम तक रख सकें। तो बस ये सारी टूटी फ्रूटी मैंने मिक्स कर दी हैं क्योंकि किसी भी रेसिपी में हम इनको मिक्स करके ही यूज़ करने वाले हैं। आप यहाँ पर ऊपर क्लिप देख पा रहे होंगे और डिफरेंस देखेंगे कि पहले ये कैसी थी और अब ये कैसी हो गई हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें घर पर, बहुत ही अच्छी बनती हैं और घर की बनी हुई चीज़ें आप किसी भी चीज़ में ऐड करें तो उसका टेस्ट भी दुगना हो जाता है। तो आप ये रेसिपी ट्राई करें, मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।